हेलो बच्चों बच्चों I hope आप सबकी रिवीजन क्लास 11th की बहुत अच्छी चल रही होगी और आप हमारी रेगुलर वीडियो से लगातार पढ़ाई कर रहे होंगे। आज की वीडियो में सर आप आज क्या रिवाइज करवाने वाले हैं? आज हम करेंगे बच्चों हमारा जो चैप्टर है थ्री, बहुत ही छोटा चैप्टर है लेकिन है बहुत इंपॉर्टेंट फ्यूचर पर्सपेक्टिव से, क्योंकि इसके अंदर हम कुछ ऐसी बातें पढ़ते हैं जिसकी शायद एग्जाम में वेटेज सिर्फ तीन या चार नंबर की हो, लेकिन आगे हमारे class 12th के अंदर, हमारे पूरे सीए की जर्नी या किसी भी प्रोफेशनल कोर्स की जर्नी के अंदर ये बातें अकाउंटेंसी में बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो आज सर हम पढ़ेंगे, इस चैप्टर का नाम है बेसिकली तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल से रिलेटेड, यानी कि theory base of accounting. तो देखो बच्चों, प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है? प्रिंसिपल मतलब होता है, सिंपल सी बात है, कुछ रूल्स, कुछ नॉर्म्स जो हम फॉलो करते हैं। इसी तरह अकाउंटिंग में किए जाने वाले रूल्स या ट्रेडिशंस या प्रिंसिपल्स को फॉलो करने को हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स कह सकते हैं। अब इस अकाउंटिंग प्रिंसिपल को बेसिकली दो चीज़ों में डिवाइड किया जाता है। एक को बोलते हैं हम अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट। अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट का मतलब होता है कि जब हम अकाउंटिंग करते हैं तो हम तीन अजम्पशंस मानकर चलते हैं, मतलब हम तीन चीज़ें मन में सोच लेते हैं अपने आप, उसे बोलते हैं अजम्पशंस, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट। और बारह तरह के हमें पढ़ने पड़ते हैं जिन्हें हम कहते हैं अकाउंटिंग कन्वेंशंस, यानी कि कुछ चीज़ें हैं, कुछ आउटकम्स हैं जो कई सालों से लोग फॉलो कर रहे हैं, मतलब अकाउंटिंग की दुनिया में तो हम भी उस चीज़ को फॉलो करते हैं और वो फिर हमारे लिए बन गए हैं अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, मतलब रूल्स। तो पहले हम छोटा सा इंट्रोडक्शन देखते हैं कि इस चैप्टर में हमने क्या-क्या बातें कवर करी थी। तो अगर मैं सबसे पहले आपको अकाउंटिंग अजम्पशंस बताऊं कि तीन अकाउंटिंग अजम्पशंस क्या हैं, तो वो हैं गोइंग कंसर्न, कंसिस्टेंसी और एक्रूअल। यानी कि तीन चीज़ें हम अपने आप एज्यूम कर लेते हैं कि ये तो हो रही होंगी। अब गोइंग कंसर्न में मैंने आपको क्या बताया था कि क्या मतलब होता है। गोइंग कंसर्न का मतलब है कि हमारा बिजनेस चलता रहेगा, हम ये एज्यूम करते हैं, यानी कि हमारा कंसर्न, कंसर्न का मतलब यहाँ पर है बिजनेस से और गोइंग का मतलब है चलता रहना। तो हमारा बिजनेस लगातार चलता रहेगा और हमारी कोई इंटेंशन नहीं है इसे बंद करने की, ये हम सोचते हैं। अब इसमें एक बड़ा अच्छा पॉइंट आपको लिखवाया था कि इसी अजम्पशन की वजह से हम अपने छोटे, यानी कि जिसको आप कह सकते हो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, और बड़े जिनको आप कह सकते हो कैपिटल एक्सपेंडिचर खर्चों में डिफरेंस करते हैं। देखो, जब हम सोचते हैं कि बिजनेस बहुत लंबा चलेगा तभी हम अपने बारह महीने से कम और बारह महीने से ज़्यादा वाले एक्सपेंडिचर्स को अलग-अलग आइडेंटिफाई करते हैं। तो ये अजम्पशन बहुत ज़रूरी होती है जिसका नाम है गोइंग कंसर्न, कि हमें ये सोचना है हमेशा कि बिजनेस चलता रहेगा और कभी बंद नहीं होगा।
फिर आते हैं हमारी दूसरी अजम्पशन पर, जिसका नाम था कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी में मैंने आपको बताया था कि इसका मतलब है कि एक अकाउंटिंग पॉलिसी अगर आपने किसी एक साल चूज़ करी तो उसको सालों साल लगातार आप फॉलो करते रहोगे, ईयर आफ्टर ईयर, कभी चेंज नहीं करोगे। बच्चा कहता है क्यों सर, क्या कभी हम चेंज नहीं कर सकते? कर सकते हैं, उसके तीन रीजंस होने चाहिए। ए, इफ लॉ रिक्वायर्स, यानी कि अगर कानून कहता है तो। B, if accounting standard requires, accounting standard भी हमारे लिए कानून ही है क्योंकि वो आईसीएआई इशू करता है, यानी institute of chartered accountants of India. और C, for better presentation of financial statements. अगर हमें लगता है कि हम अपने स्टेटमेंट्स को, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ज़्यादा बेहतर प्रेजेंट कर पाएंगे तो फिर हम अपने मेथड को चेंज कर देते हैं। तो तीन कारणों की वजह से हम चेंज कर सकते हैं। और तीसरा अजम्पशन होता है एक्रूअल। ये बहुत अच्छा अजम्पशन है और हमारी पूरी अकाउंटिंग इस पर बेस्ड होती है। चैप्टर 4 के अंदर हमें पूरा एक टॉपिक भी पढ़ते हैं। एक्रूअल का मतलब होता है कि कोई भी ट्रांजैक्शन हम तब रिकॉर्ड करेंगे जब वो हुई। अब चाहे पैसे आपने 5 महीने बाद दिए या 6 महीने जल्दी दिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो एक्रूअल कॉन्सेप्ट का मतलब ये है कि कोई भी ट्रांजैक्शन हम तभी रिकॉर्ड कर लेते हैं जब वो हुई, पैसा चाहे बाद में दिया हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये तीन अजम्पशंस हमने पढ़ी थी और इन्हीं को कहते हैं फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस या अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट। अब आते हैं इसके बाद कुछ और बातों पर जो हमने लिखे थे आपके साथ कि सर अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के फीचर्स अगर पूछे तो क्या बातें लिखनी है। तीन बातें लिख देना कि ये मैन मेड है, इंसान ने बनाया है। दूसरा फ्लेक्सिबल नहीं है, सॉरी फ्लेक्सिबल है क्योंकि इसके अंदर हम कुछ ना कुछ चेंज कर सकते हैं। और तीसरा जनरली एक्सेप्टेड है, मतलब इसको सभी लोग मानते हैं। तो बस तीन छोटे से इसके फीचर्स हैं। बाकी एक क्वेश्चन पूछता है कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी बनाने की, तो आप कह सकते हो कि इसकी नेसेसिटी इसलिए है क्योंकि जब कोई प्रिंसिपल्स फॉलो करते हैं तो इससे यूनिफॉर्मिटी रहती है। हर व्यक्ति, हर अकाउंटेंट एक जैसे नियमों का पालन करता है, तो इसीलिए ये ज़रूरी है। दूसरा, इससे कंपैरेबिलिटी भी बढ़ जाती है। एक कंपनी दूसरी कंपनी से कंपेयर कर सकती है अपने रिजल्ट्स, क्योंकि सभी ने अपने अकाउंटिंग एक तरह से करी होती है। तो ये इसकी नेसेसिटी पढ़ी थी। अब हम पढ़ते हैं 12 तरह के जो हमारे प्रिंसिपल्स हैं जो सबको बहुत अच्छे से आने चाहिए वो, ठीक है ना। और आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो लाइक नहीं करा है तो ज़रूर लाइक कर देना। आपके छोटे-छोटे लाइक्स कमेंट से हमें motivation मिलती रहती है, हमारी पूरी टीम उत्साहित रहती है और आपके लिए इसी तरह वीडियो सीरीज़ के अंदर हम आपको पढ़ाई करवाते रहते हैं। चलो सर, कर दिया लाइक।
तो देखो जी बच्चों, बारह तरह के प्रिंसिपल में सबसे पहला होता है बिजनेस एंटिटी या अकाउंटिंग एंटिटी प्रिंसिपल। इसका सिंपल सा मतलब समझ लेना ये है, एक है बिजनेस, एक होता है ओनर, मालिक, प्रोप्राइटर। अकाउंटिंग जब हम करते हैं तो हम हमेशा बिजनेस के नज़रिए से करते हैं। हम ये मानते हैं कि बिजनेस अलग है, प्रोप्राइटर अलग है, रिलायंस अलग है, मुकेश अंबानी अलग है। ये हम मन में हमेशा सोचते हैं और इसी प्रिंसिपल को कहते हैं बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल या अकाउंटिंग एंटिटी प्रिंसिपल। और इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है कैपिटल। हम कैपिटल को भी लाइबिलिटी समझते हैं। सोचो, ओनर ने पैसा दिया है बिजनेस को, तो बिजनेस इसको कहता है कि ये तो किसी और का पैसा है, ये तो मेरे लिए बोझ है, ये तो मेरे लिए बर्डन है। तो बिजनेस किसी और के पैसों को लाइबिलिटी समझ रहा है और कैपिटल को हम लाइबिलिटी कहते हैं। तो देखो इससे बढ़िया प्रूफ और क्या होगा कि बिजनेस अलग है और मालिक अलग है। तो ये है बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल। दूसरा तो बहुत ही छोटा सा है, दो सेकंड में खत्म हो जाएगा। मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल कहता है कि हर ट्रांजैक्शन और इवेंट जो मनी की टर्म्स में होगी हम सिर्फ उसे रिकॉर्ड करेंगे, क्वालिटेटिव चीज़ों को नहीं करेंगे। सिंपल। तीसरा हमने पढ़ा था अकाउंटिंग पीरियड प्रिंसिपल। उसमें बेसिकली हमने ये कॉन्सेप्ट कवर करा था कि किसी भी बिजनेस की जो टोटल लाइफ होती है, हम उस लाइफ के छोटे-छोटे टुकड़े करते हैं और हर छोटे पीरियड के बाद हम उसका प्रॉफिट या लॉस निकालते हैं। तो बस इसीलिए नाम पड़ गया अकाउंटिंग पीरियड प्रिंसिपल। और ये एक पीरियड होता है एक साल का। सिंपल। उसके बाद चौथा था फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल। इसमें मैंने आपको समझाया था कि अकाउंटिंग ये कहता है प्रिंसिपल कि हमें हर चीज़ डिस्क्लोज करनी चाहिए। भाई कोई भी चीज़ जो ज़रूरी है, जिससे यूज़र प्रभावित हो सकता है, हर उस चीज़ को हमें क्या करना है, डिस्क्लोज। तो इसका नाम पड़ गया फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आपको रटना है अभी तो कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटीज़। कुछ लाइबिलिटीज़ ऐसी होती हैं जो हम अलग से फुट नोट में शो करते हैं। और क्यों करते हैं? क्योंकि हमें अपने यूज़र को पूरी जानकारी देनी है। तो इसीलिए प्रिंसिपल का नाम है फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल। इसी का बड़ा भाई है एक और प्रिंसिपल, मटेरियलिटी प्रिंसिपल। वो ये कहता है कि जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं बिजनेस के लिए उन्हें रिकॉर्ड कर लो। अब मैंने एक एग्जाम्पल दिया था, मुकेश अंबानी के दस रुपये खो गए तो वो रिकॉर्ड नहीं करेगा क्योंकि उसके लिए फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन किसी मान लो मोची के दस रुपये खो गए, वो बहुत दुखी होगा, उसको नींद नहीं आएगी, वो इस चीज़ को रिकॉर्ड करेगा क्योंकि उसके लिए वो इंपॉर्टेंट है। तो हर बिजनेसमैन या हर अकाउंटिंग करने वाला व्यक्ति अपने हिसाब से इंपॉर्टेंट चीज़ों को क्या करेगा, रिकॉर्ड कर लेगा। इसको कहते हैं मटेरियलिटी। फिर हमने पढ़ा था सिक्स्थ कॉस्ट या हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट। ये कहता है कि अगर हमने कोई भी फिक्स्ड एसेट खरीदा, लेट से हमने मशीन खरीदी या बिल्डिंग खरीदी या प्लांट खरीदा, तो हम बुक्स में उसकी कॉस्ट को शो करेंगे एक लाख रुपए। अब बाजार में उसकी वैल्यू कितनी भी हो जाए, कितनी भी हो जाए, चेंज हो जाए, उसको हम इग्नोर कर देंगे, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो इस प्रिंसिपल को कह देते हैं कॉस्ट कॉन्सेप्ट।
इसी का एक कॉन्टिन्यूएशन प्रिंसिपल है, उसका नाम है रियलाइजेशन प्रिंसिपल। उसका मतलब ये है कि आपने वही मशीन खरीदी मान लो एक लाख रुपए की, अब हम उसकी कॉस्ट रिकॉर्ड करते हैं। अब बाजार में वो कितने की भी हो हम इग्नोर कर देंगे, चाहे 99 की हो, 95 की हो, 80 की हो, हम इग्नोर कर देंगे। लेकिन जब आप उसको एक्चुअल में बेचते हो, बेचने को इंग्लिश में कहते हैं सेल करना या रियलाइज करना। अब मान लो उसको 82,000 में आपने बेच दिया, तो जिस दिन बेचोगे तो उस दिन तो 82,000 फिर रिकॉर्ड करना पड़ेगा ना। तो इसी बात को कहते हैं रियलाइजेशन प्रिंसिपल कि भाई जिस दिन एक्चुअल में सेल होगी ना वैल्यू, वो रिकॉर्ड करेंगे, तब तक हम कॉस्ट को ही रिकॉर्ड करके चलते रहेंगे। तो इसको कहते हैं रियलाइजेशन प्रिंसिपल। एट्थ था कंजर्वेटिज्म या प्रूडेंस। एग्जाम देकर आए हैं, मम्मी पूछ रही है बताओ कितने मार्क्स आएंगे, तो हंड्रेड में से आप कह रहे हो मम्मी, अब मन में तो सोच रहे हो कि यार क्या बोलूं क्या बोलूं, तो आप थोड़े से कम मार्क्स बताते हो मम्मी को कि मम्मी शायद इतने आ जाएंगे। तो कम क्यों बताते हो? क्योंकि आप कंजर्व हो, है ना, आप शुरू में ज़्यादा नहीं बताते, बाद में ज़्यादा आ जाएं तो अच्छी बात है। तो यही अकाउंटिंग में भी नियम है कंजर्वेटिज्म, कि अगर हमें लग रहा है कि फ्यूचर में कोई नुकसान होने वाला है तो हम उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं, और अगर हमें लग रहा है फ्यूचर में कुछ फ़ायदा होने वाला है तो हम सोचते हैं चलो अभी से रिकॉर्ड ना करें, जब होगा तब रिकॉर्ड करेंगे, तो उसे हम आज इग्नोर कर देते हैं, है ना। तो इसको बोलते हैं कंजर्वेटिज्म। तो ये इसमें प्रूडेंस या कंजर्वेटिज्म की कहानी होती है। तो इसका एक एग्जाम्पल ज़रूर लर्न कर लेना, ये नीचे आर का सिंबल लगवा रखा है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, यानी कि हम अपने डेटर्स में से हमें लगता है कि कुछ लोग पैसे नहीं देंगे तो हम उसको अभी से रिकॉर्ड कर लेते हैं, तो ये भी एक कंजर्वेटिज्म का एग्जाम्पल है। और दूसरा क्लोजिंग स्टॉक, हम उस क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू कॉस्ट या मार्केट प्राइस दोनों में से जो कम होती है वो रिकॉर्ड करते हैं, क्योंकि हम कंजर्व हैं, तो ये भी कंजर्वेटिज्म का एग्जाम्पल होता है। तो आपको ये याद रखना है। नाइन्थ हमने करा था matching principle. Sir matching principle ये क्या है? भाई मैचिंग का मतलब यहाँ पर वो वाली मैचिंग नहीं है कि नीले नीले शर्ट पर नीले जूते, लाल शर्ट पर लाल जूते। मैचिंग प्रिंसिपल है कि हमें एक साल के रेवेन्यू के साथ उसी साल के एक्सपेंस को मैच करना है। ऐसा ना हो कि रेवेन्यू लिख रहे हैं इस साल का और उस रेवेन्यू को कमाने के लिए जो हमने खर्चे करे वो अगले साल लिख दिए या पिछले साल लिख दिए। नहीं, अगर इस साल रेवेन्यू कमाया है तो उसको कमाने के लिए जो भी इस साल खर्चे करें वो इस साल हम रिकॉर्ड कर लेंगे सेम ईयर में। तो ये हो गई मैचिंग, सिंपल। इसके बाद इसका एक एग्जाम्पल ज़रूर याद रखना बच्चों, हमने करा था डेप्रीसिएशन। जैसे हम मशीन यूज़ करते हैं इस साल, अब इस साल मशीन यूज़ करने से हमारा रेवेन्यू तो हो गया, लेकिन उस मशीन को यूज़ करने से जो डेप्रीसिएशन हुआ वो भी तो फिर इस साल रिकॉर्ड करना चाहिए ना। तो ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है डेप्रीसिएशन, इसे ज़रूर याद रखना मैचिंग प्रिंसिपल का।
बाकी फिर हमने करा था जी डुअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल। ये तो पूरा का पूरा आपका चैप्टर है जिसके आप महारथी हो, अकाउंटिंग इक्वेशन वाला। तो डुअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल की कंडीशन क्या है कि भाई हर ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट्स होते हैं और जो हम रिकॉर्ड करते हैं, एक होता है डेबिट, एक होता है क्रेडिट। बाकी इसकी इक्वेशन सबको याद रखनी है, assets is equal to capital plus liability. तो अब एक काम कर देना, इस video के नीचे आप कमेंट में यही इक्वेशन भेज दो बस, ताकि मुझे पता लगेगा कि आपने video यहाँ तक देखी है और इसी बहाने याद हो जाएगी। और कमेंट में भर देना ताकि बाद में भविष्य काल में कोई भी इस video का अगर देखेगा तो वो भी सोचेगा यार इसके कमेंट में क्या लिखा हुआ है, उसको याद हो जाएगा assets is equal to capital plus liabilities. वाह, चलो ठीक है। उसके बाद था जी रेवेन्यू रिकग्निशन। ये ना एक्रूअल की तरह ही होता है, इनफैक्ट उसका छोटा भाई है, लेकिन ये सिर्फ रेवेन्यू से रिलेट कर रहा है। अब मान लो आपने ट्वेंटी एट्थ मार्च को गुड्स बेचे, पैसे मिले तेरह अप्रैल को, तो आप रेवेन्यू कब रिकॉर्ड करोगे, आप सेल किस दिन रिकॉर्ड करोगे, ये है। तो बच्चा कहता है सर जिस दिन पैसे मिले तेरह अप्रैल को, नहीं गलत है। तो रेवेन्यू रिकग्निशन का भी वही मतलब है जो एक्रूअल का है कि आपने जिस दिन सेल करी उस दिन ट्रांजैक्शन हो गई तो हम उसी दिन रिकॉर्ड कर लेंगे, पैसे चाहे बाद में मिले उससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो ये है रेवेन्यू रिकग्निशन। और last verifiable objective concept, sir ये क्या है जी? ये सिंपल सा प्रिंसिपल ये कहता है कि अगर हम अकाउंटिंग में कुछ रिकॉर्ड कर रहे हैं ना, कुछ भी चीज़, तो उसका एविडेंस होना चाहिए, सबूत होना चाहिए। तो बस इस पर हमारा एक चैप्टर है छोटा सा सोर्स डॉक्यूमेंट्स वाला, तो वो है। तो जैसे हमने किसी से कैश रिसिप्ट ली, हमने सेल करी, इनवॉइस दिया, तो वो सब हमारे पास एविडेंस होने चाहिए, तब हमें रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो ये था बच्चों हमारा छोटा सा प्यारा सा चैप्टर बस। तो मेनली इसमें आपको यही पढ़ना है। हाँ, बुक में इसमें मैं बता देता हूँ आपको और भी चीज़ें दे रखी हैं, I F R S, accounting standards, पर वो आपके एलेवेंथ क्लास के लिए बिल्कुल भी ज़रा से भी रेलिवेंट नहीं है, तो आप उसको ज़्यादा टेंशन लेकर बिल्कुल भी करना मत, वो अलग से आप स्टडी करेंगे, हम तब उसमें कवर करेंगे, लेकिन इसमें आप सिर्फ प्रिंसिपल्स पर फोकस करना जो मैंने आज करवाया। तो अच्छे से रिवाइज करना, बाकी फिर नेक्स्ट video में करते हैं आगे का कार्यक्रम। Bye bye.